नमस्कार, आज CatchTheRain Movement के दूसरे साइट पर आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग अमर बहादुर के खेत पर आए हुए हैं और यहाँ पे उसका एक ट्यूबवेल है। और इसका देखिए यहाँ पे इस ट्यूबवेल है और इस ट्यूबवेल के ठीक बगल में यहाँ पर एक कुआं है। आज से कुछ सालों पहले इसी कुएं में ट्यूबवेल की बोरिंग थी और यह ट्यूबवेल का काम कर रहा था, लेकिन जैसे जैसे अंडरग्राउंड वाटर का लेवल नीचे गिरा, यह ट्यूबवेल कायम लग बचा नहीं है। इसलिए यहाँ से इस ट्यूबवेल को छोड़ करके उन लोगों ने इस ट्यूबवेल को बनाया है। यहाँ पे ट्यूबवेल की समरसेबुल का बोरिंग है और वहाँ से इन लोगों का काम होता है। तो इसलिए यहाँ पे जो कुआं है वह फ़िलहाल में यूजलेस है, बेकार पड़ा हुआ है। और तो हम लोगों का सोच ये था कि अपने CatchTheRain Movement के पानी बचाने के अभियान को यहाँ पर भी शुरू किया जाए और यहाँ पर भी बहुत अच्छे से हो सकता है, क्योंकि बहुत ही विशाल कुआं है और बेकार पड़ा हुआ है। अगर इसमें काम करने की कोशिश की जाए, थोड़ा सा प्रयास कर दिया जाए, तो ये भी आने वाले जितने भी बरसात हैं उन सभी में अपने पानी को इकट्ठा करने का प्रयास करेगा। में जहाँ से ज़मीन स्टार्ट हुआ है वहाँ से लेकर के इस पीपल तक जो सामने दिख रहा है आपको, वहाँ तक का पानी उस कुएं में जा सकता है और इस ज़मीन में जितना भी पानी इकट्ठा हो सकता है उसको अंडरग्राउंड करने का प्रयास किया जाएगा। मुझे यहाँ पे किए गए काम से कितने पानी की बचत होती है, इस बात से हमको कोई खास फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि आज जब हमारे देश के कम से कम इक्कीस शहर एक ऐसी गिनती में आ रहे हैं जहाँ का भूमिगत जल, अंडरग्राउंड वाटर बिल्कुल सूखने के कगार पे हो, ऐसी स्थिति में ये हमारी मजबूरी बन जाती है कि हम इसको बचाने का प्रयास करें। तो यह काम क्या हमारी मजबूरी है? शायद नहीं। इसको जागरूकता कह सकते हैं। हम ये कह सकते हैं कि हम उस आने वाली समस्या को देखने में सक्षम हैं जो हमारा देश सामना करने जा रहा है। बारिश को बचाने का जो प्रयास किया जा रहा है, अगर देखा जाए तो क्या इस काम को करने की ज़रूरत है? हाँ बिल्कुल, क्योंकि कम से कम हमारे यहाँ बारिश हो तो रही है, ऐसे बहुत सारी जगहें हैं जहाँ पे भूमिगत जल बिल्कुल समाप्त हो चुका है और वहाँ पे अगर बारिश होती भी, थोड़ी बहुत ही सही, अगर होती भी तो वो अपना काम चला सकते थे। लेकिन जहाँ पे भूमिगत जल समाप्त हो जाता है, अगर दुर्भाग्यवश वहाँ पे बारिश भी कम हो, और ऐसी बहुत सारी जगहें हैं भी, तो वहाँ के लोगों को बहुत बड़ी समस्या हो सकती है। लेकिन हमारे यहाँ कम से कम बारिश भी है, बारिश भी थोड़ी बहुत दो सालों से अच्छी हो रही है। उसके पहले हम लोगों ने भी एक ऐसा समय भी देखा है जहाँ पे करीब दस सालों तक अच्छी बारिश हुई ही नहीं। तो ये बातें हमारे लिए कोई नई नहीं होनी चाहिए कि यहाँ पे बारिश नहीं होगा या फिर बारिश तो होता रहेगा। लेकिन कम से कम हमारे यहाँ बारिश हो रही है, इसी बात का हमको शुक्र मनाना चाहिए और कम से कम उसको बचाने का अभियान तो चलाना ही चाहिए और प्रयास करना चाहिए ताकि यह पानी कम से कम बचे। तो ऐसे समय में आप ऐसे माध्यमों का, कुएं का, तालाब का, नदियों का इस्तेमाल करके उसमें आप पानी अगर डाल देते हैं, उसको डाइवर्ट करके उसमें इकट्ठा करने का गड्ढों में प्रयास करते हैं, तो यह कंफर्म होता है कि उस वाटर का जो सरफेस एरिया है वो तो कम होगा और कम से कम उस पर जो सूर्य की धूप है वो कम से कम पड़े ताकि वाष्पीकरण के माध्यम से उसका कम से कम लॉस हो। और जब वो पानी आप गड्ढों में, कुओं में, तालाबों में जब इकट्ठा करते हैं तो उस पानी को पर्याप्त समय मिलता है ताकि वह ज़मीन के अंदर जा सके और इस ज़मीन के वाटर लेवल को बढ़ा सके। आप हज़ारों लीटर, लाखों लीटर नहीं तो कम से कम एक दो लीटर बचाने का भी अगर प्रयास करते हैं तो यह दिखाता है कि आप उसके प्रति सजग हैं, सतर्क हैं, सचेत हैं और जागरूक हैं। और यह हमारी नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि हम अपने भूमिगत जल को बचाने का छोटा मोटा ही प्रयास करें। इतना डलबो करे, इतना डलला की जरूरत ना ना है। कुछ ना
हाँ, ठीक है।
कराओ, साफ कराओ कोने का।
आवे दा पहले।
जैसे आगे लो, एक बूंद गिर गया।
तू अपने बाबा का नाम लेला हो, लेला हो गई जोर से।
अरे तब ना वाला गिरे।
जय हरको बाबा।
जय धर को सौ बाबा,
हाँ, गिर गए गिर गए गिर गए गिर गए।
जय धर को सौ बाबा।
आगे लो। ये बाबू हमारो
हम्म।
आओ
पानी को उद्घाटन कौन कर क्या?
हमारो को मोहला। जय धर को सौ बाबा।
सबका आजा पांचों आदमी को।
सबका रहेला।
चला हो गया।
अच्छा चश्मा है।
चला हो। बाहर है सर।
नीचे खोलिए, आप लोग देख।
खजवाड़ा वाला।